हेलो फ्रेंड्स, जब भी मार्केट जाते हैं तो नज़र हमारी इधर उधर घूमती ही रहती है और ऐसे ही नज़र मेरी नज़र जाकर टिकी, जो कच्चे नारियल थे वो सौ के छः मिल रहे थे हमारे यहाँ मार्केट में। तो मेरी नज़र जैसे ही उन पर पड़ी, मैं तो भाई टूट पड़ी कि सौ के छः नारियल मिल रहे हैं, तो क्यों ना हम आम के आम गुठलियों के दाम और बना ली जाए मिठाई। तो यहाँ पर मैंने छः नारियल लाई थी, उसमें से मेरा एक नारियल ख़राब हो गया, तो पाँच बचे पाँच, लेकिन कोई बात नहीं, एक मेरा नौमी का जो आधा नारियल रखा था वो भी मैंने इसमें डाल लिया। अच्छे से छील के मैंने इसका पीछे से छिलका उतार दिया और इसको छील के थोड़ा सा एक चम्मच घी डाला और मैंने इसमें से आधे नारियल निकाल के हमने laddu बनाएंगे और आधे नारियल का मैं कुछ और बनाऊंगी, मैं अगली वीडियो में दिखाऊंगी। तो यहाँ पर अच्छे से भून लिया। भूनने के बाद मैंने इसमें डाल दी है मलाई, जो मलाई हमारे आज के दूध की ताज़ी मलाई थी वो डाल दी। और हम ये बनाने वाले हैं रसीले रसीले पेड़े। तो इसके लिए मैंने दूध थोड़ा सा एक्स्ट्रा डाला है। तो दूध डालने के बाद यहाँ पर दो चम्मच डाल दिया मिल्क पाउडर और अच्छे से इसको हिलाते रहेंगे जब तक कि ये थोड़ा सा हल्का सा गाढ़ा ना हो जाए। तो फ्रेंड्स अब पीछे चलते हैं, जो हमने नारियल के छिलके बचा के रखे थे ना, उन्हें क्या कर देंगे कि हम पानी में थोड़ा सा भिगो के रख देंगे एक रात के लिए। अगर आपके घर में कोई प्लांट वगैरह हो तो उसमें डाल दे तो बहुत अच्छी खाद लगती है, तो हमारा ये काम भी इससे हो जाएगा। अब यहाँ पर मैंने डाल दी चीनी। अब चीनी जैसे मेल्ट हुई तो थोड़ा सा गीला होने लगा। और यहाँ पर जब ज़्यादा हम इसको नहीं सुखाएंगे तो क्योंकि हम बनाने वाले रसीले पेड़े, तो इनको हम थोड़ा सा रसीला ही कर लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए हल्का हल्का सा इनमें थोड़ा सा मतलब लिक्विड है, हल्का सा रस है। तो अब हम कर देंगे गैस बंद और जितना हम इसको गैस को बंद करके थोड़ा सा ठंडा कर रही हूँ, हिला ले रही हूँ और निकाल ले रही हूँ प्लेट के अंदर। तो प्लेट में थोड़ा सा रख के हम ठंडा कर लेंगे, क्योंकि हम इसको हाथ से पेड़ा बनाने वाले हैं, नहीं तो हाथ जल जाएगा ना। थोड़ा सावधानी रखिए तो हाथ ना जलना पाए इसलिए। और अब ठंडा होने के बाद हम इसके बना लेंगे पेड़े। पेड़े आप अपने हिसाब से अगर चम्मच की सहायता से बनाना चाहते हैं तो चम्मच के हिसाब से इक्वल साइज में लें तो बराबर के पेड़े बनेंगे, पर मैंने वैसे ही हाथ से ही बना दिए, कोई छोटा कोई बड़ा बन जाता कोई बात नहीं, खाना तो हम नहीं है, किसी और को थोड़ी ना देना है। तो ये देखिए हमारे बिल्कुल पेड़े, नारियल पेड़े यानी nariyal laddu, रसीले laddu बन के तैयार हो गए। और इनको मैंने गार्निश किया है पिस्ता से। ये देखिए लग रहे हैं ना बिल्कुल मार्केट वाले एकदम से ही Coconut वाले laddu, लेकिन ये हमने बनाए हैं कच्चे नारियल से, वो भी इतने सस्ते नारियल से। अब ये मत कहने लग जाना कि नारियल काफ़ी महंगे हैं, क्योंकि हमने लिए हैं जिनका छिलका ऊपर से उतार के जो ठेली वाला भैया बेचता है ना, उन्हीं से लेकर आई थी मैं। तो एंजॉय कीजिए और हैप्पी दिवाली आप सबके लिए एडवांस में, और मिठाई बनाइए अपने बच्चों के लिए घर में और अपने परिवार वालों के लिए। फिर मिलती हूँ एक नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.